मैं हेलिकॉप्टर से देख रहा था मैदान में तो जगा नजर नहीं आ रही है लेकिन मैं देख रहा था सारे रास्ते इतने भरे पड़े हैं लोग भागते हुए इधर की तरब चल रहे हैं मैं नहीं मानता हूँ को वो पहुँच पाएंगे मैं फिर एक बार इतनी बड़ी तादाद में आप आशिरवाद देने के लिए आए मैं भारतिय जनता पार्टी के सभी कार्यकरताओं की तरब से आपको सादर फिर से एक बार प्रणाम करता हूँ पंगाल की इस धर्ती ने हमारे समस्कारों को उरजा दी है पंगाल की इस धर्ती ने भारत की आज़ादी के अंदोलन में नए प्रान भूके है पंगाल की इस धर्ती ने ज्यान विज्यान में भारत का गवरो बढ़ाया है पंगाल से निकले महान व्यक्तित्वों ने एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना को ससक्त किया है पंगाल की इस धर्ती ने एक विधान एक निशान एक प्रधान के लिए बलिदान देले वाले महान सपूत हमें दिया ऐसी पावन मिट्टी को मैं अनेक अनेक बार नमन करता हूँ साथियों ये मेरा सवभाग्य है कि आज इस आइतिहासिक ब्रिगेड ग्राउंड पर मुझे फिर एक वार आपके आशिरवाद पाप्त करने का आउसर मिला है प्रिगेड ग्राउंड के आसपास एक तरफ स्वामी विवेकरन जी का जन्मस्तान है दूसरी तरफ नेताजी सुभाज बाबू का निवास्तान है एक तरफ महर स्री स्री अरविंदो का जन्मस्तान है तो दूसरी तरफ डॉक्टर शामा प्रशाद मुखर जी का जन्मस्तान है ये कोलखाता बंगाल और पूरे भारत की बहुत बड़ी प्रेरना सली है बीते दशकों में ब्रिगेड ग्राउन में अनेको बार ये नारा गुंजा है ब्रिगेड चलो सुना है ना ब्रिगेड चलो इस ग्राउन ने अनेक देश भक्तों को देखा है लेकिन ये ग्राउन बंगाल के विकास में रोडाट काने वालों का भी गवा रहा है बंगाल की भूमी को चोबिसो घंटे हरताल और बंद में जोक देने वालों की नीतियां और साजी से भी इस ग्राउन ने देखी है इन लोगों ने बंगाल की इस महान भूमी का जो हाल किया वो पीड़ी दरपीड़ी बंगाल की लोगों ने सहा है बरदास किया है लेकिन ये बंगाल के लोगों की महानता है ये बंगाल के लोगों की अदम्या इच्छा सकती है कि उन्होंने बंगाल में परिवर्तन की उम्मिदों को कभी छोड़ा नहीं बंगाल ने परिवर्तन के लिए ममता दीदी पर भरोसा किया था लेकिन दीदी और उनके काडर ने आपका ये भरोसा तोड़ दिया आपके सपनों को चूर चूर कर दिया ये वो लोग है जिनोंने बंगाल का विश्वास तोड़ा इन लोगोंने बंगाल को अपमानित किया यहां की बेहन बेटियों पर अच्चाचार किया लेकिन ये लोग बंगाल की उमीद यहां के लोगों का होसला कभी भी तोड़ नहीं पाए आज जो ये जन सागर मौजूद है वो इस उमीद की इस होसले की जीती जाकती तस्वीर है बंगला चाए उन्नोती बंगला चाए शांती बंगला चाए प्रगोतोशिन बंगला बंगला चाए शोनर बंगला मैं देख रहा हूँ इस बार के विदान सभाज चुनाओ में एक तरफ टी एमसी है लेप कॉंगरेस है उनका बंगल विरोधी रवया है और ये चुनाब ऐसा है कि दूसरी तरफ खुद बंगल की जंता कमर कस करके खड़ी हो गई है आज भाजपा को आशिरवाद देने के लिए लाखो लोगों का यहां आना लाखो लोगों का पुरे प्रदेश भर में निरंतर आशिरवाद बनाए रखना सामान्य मानवी हो मंगाल के बौदिक जन हो कला जगत के लोग हो सभी अपना प्रेम अपने आशिरवाद बरसा रहे है सब के दिल में एक ही इच्छा है हमारा बंगाल विकास की नई उंचाही पर पहुँचे आज तो हमारे बीच बंगलार छेले मिधुन चक्रवर्ती जी भी है उनकी जीवन गाथा संगर्श और सफलता के अध्भूत उदारनों से भरी हुई है अपनी सफलता का पुन्या वो लोकनाद बाबा के आशिरवात से सामान ने जनों तक पहुँचा रहे है साथियों आज ब्रिगेट गाउन में आप लोगों की हुंकार ये हुंकार सुनने के बाद अब किसी को कोई संदे नहीं रह जाएगा साइद कुछ लोगों को तो लगता होगा आज दो मई आ गई है भावयों में पुरी ताकत से मेरे साथ बोलिए दोनों मुठी बंद करके बोलिए हाथ उपर करके बोलिए पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की साथियों भारत माता के इस जैकारे की गोंज बंगाल के कौने कौने तक जा रही है बारत माता के अशिरवाद से सोनार बंगला का संकल्प जरूर सिद्ध होके रहेगा यहां आया एक एक व्यक्ति हमारी माताएं, हमारी बहने, हमारी बेटियां बंगाल का युवा आज बंगाल में आशोल परिबर्तन के लिए आया है आशोल परिबर्तन मैं इस ब्रिगेड ग्राउन से आपको ही इस आशोल परिबर्तन का विश्वास दिलाने आया विश्वास बंगाल के विकास का विश्वास बंगाल में स्थीतियों को बदलने का विश्वास बंगाल में निवेश बढ़ाने का उद्योग बढ़ाने का विश्वास बंगाल के पुनर्दिरमार का, विश्वास बंगाल की संक्रुति और यहाँ की परंपराव की रक्षा का, मैं विस्वाद दिलाने आया हूँ कि आप के लिए यहां के इन अउजवानों के लिए यहां के किसानों के लिए उद्यमियों के लिए यहां की बेहनों बेटियों के विकास के लिए हम चोबिस गंटे दिन रात महनत से काम करेंगे हम महनत करने में कोई कमी नहीं रखेंगे हम पल पल आपके लिए जीएंगे हम पल पल आपके सपनों के लिए जीएंगे ये विश्वाह दिलाने में आया हम आपकी सेवा करेंगे आपका हशिरवाद लेंगे आपका दिल सिर्फ चुनाव में नहीं हर पल आपका दिल जितते रहेंगे अपने काम के द्वारा, सेवा के द्वारा, समर्पन के द्वारा, परिश्रम के द्वारा यहां जो भाजपा की सरकार बनेगी, उसकी नीती, उसके निर्णेयों में बंगाल के लोगों का हीत, यह सुप्रीम होगा बंगाल के लोगों का हीत, यह सर्वोपरी होगा यहां जो भाजपा की सरकार बनेगी, आशोल परिबोर्तन का मंत्रा, उसकी प्रेरणा होगा उसके परिश्रम का आधार होगा आशोल परिबोर्तन का मतलब ऐसा बंगाल जहां युवाओं को सिख्षा और रोजगार के परियाप्त आउसर मिले आशोल परिबोर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां लोगों को पलायन करने पर मजबूर न होना पड़े आशोल परिबोर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां व्यापार और कारोबार फले फुले जहां ज्यादा से ज्यादा निवेश आए आशोल परिबोर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां 21 वी सदी का आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर हो आशोल परिबर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां गरीब से गरीब को भी आगे बढ़ने का पूरा आउसर मिले आशोल परिबर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां हर छेत्र हर वर्गी की विकास में बराबर की भागीदारी होगी उत्तर बंगाल हो या दक्षिन बंगाल हो पस्चिमान चल हो या जंगल महल आदिवासी हो या दलीद पिछडे हो वंचित हो चोचित हो या हमारे सररारती भाई बहन सभी पर एक पराबर ध्यान दिया जाएगा जहां सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास शाषन का मंत्र होगा जहां उन्नयन सबका होगा तुस्टी करां किसी का नहीं जहां गुस्पैट को रोका जाएगा गुस्पैटियों को रोका जाएगा साथियों गुलामी का इतना बड़ा कालखन भी बंगाल की छमता बंगाल के सामर्थ को कम नहीं कर सका था आजादी के इन 75 वर्षों में बंगाल ने जो खोया है बंगाल से जो चीना गया है वो मुझसे ज़्यादा आप लोग ज़्यादा अच्छी तरह जानते हैं आज हम इस संकल्प के साथ भी आपके सामने आए हैं कि जो भी बंगाल से चीना गया है भाईयों बैनों मेरे शब्द लिख रखिये जो भी बंगाल से चीना गया है उसे वापस लोटाएंगे आज़ब भारत अपनी आजादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहा है तो बंगाल एक नई उर्जा एक नए संकल्प के साथ आगे बढ़ेगा देश की तरह ही बंगाल के विकास के लिए भी अगले 25 साल बहुत एहम है इन 25 वर्षों की शरुवात का पहला पढ़ाव ये विधान सभाज चुनाव है अगले 5 वर्षों में बंगाल का विकास अगले 25 वर्षों के विकास का आधार बनाएगा इसलिए इस बार आप सिर्फ बंगाल में सरकार बनाने के लिए वोट नहीं देंगे लेकिन बंगाल को बनाने के लिए बंगाल को विकास की नई उचाएँ पर पहुँचाने के लिए वोट डालेंगे जब 2047 में 25 साल के बाद देश जवाजादी के 100 साल मनाएगा तब बंगाल सारे हिंदुस्तान को फिर से एक बार आगे ले जाने वाला बंगाल बन जाएगा बंगाल में पोर्ट से लेकर के एक्सपोर्ट तक टी से लेकर तुरिजम तक माच की बात हो या भात की बात पस्टिम मंगाल की माटी और समंदर में सब कुछ है जो जीवन को बहतर बनाने के लिए जरूरी है बस यही निती साफ नियत के साथ आगे बढ़ने की जरूरत है यहाँ बनने वाली भाजपा सरकार एंडिये सरकार इसी सोच से आगे बढ़ेगी बाई और बहना कोलकाता तो सीटी ओफ जॉए है कोलकाता के पास सम्रुद्ध अतीत की विरासत भी है और बविश की संभावनाए भी है ऐसा कोई कारण नहीं है कि कोलकाता के कल्चर को सुरक्षित रखते हुए इसे सीटी ओफ फ्यूचर न बढ़ाया जा सके कुछ दिन पहले ही देश के टॉप शहरों की लिस्ट निकली है कि हर मंगाल वासी की अपेक्षा है कि कोलकाता भी इस लिस्ट में टॉप के शहरों में हो इसके लिए चाहे कनेक्टिविटी सुधार ना हो नए नए उद्योगों की स्थाप ना हो टेकनोलोजी का विस्तार करना हो स्टार्ट अप के लिए बहतर माहोल बनाना हो हम पूरे कमिटमेंट के साथ काम करेंगे आपने देखा होगा कोलकाता मेट्रो का विस्तार अब और तेजी से किया जा रहा है केंद्र की हमारी सरकार ने कोलकाता की धरोषों को सजाने सवारने के लिए अनेक प्रयास किये है जब कोल खता में विकास का डबल इंजिन लग जाताएगा तो वो रोड़े वो अर्चने भी खत्प हो जाएगी जो भी कदम कदम पर हमें अनुभव होती है आप अंदर्जा लगा सकते हैं कि इनकी कमिशन बाजी की वज़र से कोलकाता एरपोर्ट से जुड़े हुए कई काम देखिये कब तक रुके हुए है ऐसे रुके हुए हर काम को बाज़पा सरकार में तेज गती दी जाएगी यहां के स्मार्ट सिटी प्रोजेक को बाज़पा सरकार में नई उर्जा मिलेगी शहर में नए फ्राइवर बनाए जाएगे अधूरे फ्लाइवर्ज को समय सिमा में पूरा किया जाएगा बाज़पा सरकार बनने के बाद कोलकता में जुग्यों में रहने वाले को भी पक्के घर मिलेंगे प्रदान मंत्री आवास योजना का लाब मिलेगा रेडी और ठेला लगाने वाले हमारे भाई बहनों को भी भाज़पास सरकार में स्वनिदी योजना का लाब तेज गती से दिलाया जाएगा साथियों कोलकता के साथ ही बंगाल के दूसरे शहरों में भी आत्मंदिर पर भारत को उरजा देने की बरपूर खमता है वाज़पास सरकार में इन शहरों के इंफर सेक्टर को आदूनिक बनाये जाएगा ताकि वहाँ पढ़ाई कमाई और बुजुर्गों के लिए दवाई के नए साधन विक्सित किये जा सके पस्टिम मंगाल में फूर प्रोसेसिंग और पॉर्ट लेट डवलप्मेन की भरपूर संभावना है आत्मंदिर पर भारत अभियान के तहत इन उद्योगों में निवेश को यहाँ प्रोसाहित किया जाएगा इससे किसानों से लेकर मचवारों तक हर किसी को लाब मिलेगा बहनों और भाईयों पस्टिम मंगाल में आशोल परिवर्टों के लिए गाव और सहरों के स्थानिय सासन यानि ग्राम पंचायत नगर निगम और नगर पालिकाओं के शासन में पूरी पारदर सताथ भी उतनी ही जरूरी है इस लोग तांत्रिक ववस्ता को जिस तरह से तहस नहस किया गया है वो आप भली भाती जानते हैं इस ववस्ता को बंगाल में बाजपा फिर से मजबूत करेगी सरकारी सिस्टिम पर पुलीस पर प्रशासन पर जनता का विश्वास जागे हम वो परिपॉर्टन लेके रहेंगे यह हम लाएंगे बाजपा सरकार में एक्जाम से लेकर के ट्रेइनिंग और रिकूट्मेंट तक एक पार दर्शी व्यवस्ता फिर से खड़ी होगी स्किल डेवलप्मेंट के लिए केंदर सरकार की योजनाओ को यहां इमामदारी से लागो किया जाएगा